व्यूडियो वन्याव पूरे विष्व में कोई उतना वड़ा विद्वान नहीं था जो जोतिस विद्या को पूसी समझता उस समय दिल्ली की गद्दी कर मुहम्मद शाह थे और मुहम्मद शाह के अनुरोग पर सवाईजय सिंग ने किताब लिखी जीजय मुहम्मद शाही उसमें जोतिस का जितना किसे विष्व में जो कुछ आनठा ठां गूसा उसमें समय किया कि आपने सुना होगा ये जंतर मंतर अभणय कर बना होगे और स्का इस ना समझी करण अ तो और वो सवाई जैसिंग जो 22 विद्याओं के महारत की जैपूर की स्थापना से पहले साथ साल पहले उन्होंने जैसिंग पुरा की केड़ा के रूप में स्थापना की थी और यहीं पर उनका प्रिवेश था जो उनका ऑफिस थावुद हुआ करते हैं इसके साथ में करे योगदान है सतोहा में जो कुंड है जिसको शांतनों कुंड कहते हैं उसका चाड़ों तरफ की जो रिपेरिंग करते हैं वो सवाई जैसी में उक्राया था मत्रा में सीतारा मंदिर भी बनवाया था कि बहुत तलाइस की है लेकिन पता नहीं चला कि वो मंदिर कौन सा है तो एसी उम्मीद है कि वही मंदिर होगा जो सवाई यासी में बनवाया है और यह बड़े दुरुभार की गाज है कि हां हिंदुस्तान में इतनी बड़ी हिस्ती को जिसने उस दौर में गुलामी के उस दौर में इस देश की विराशत को पुरे विश्व में इंग्लेंड म पुर्तुगाल में अपने विद्वानों को भीजा कि वहां से जो रिकोर्टे आई उसके बाद ने देखा कि भारत में जो काम हो रहा था तो सारी दुनिया में नहीं नहीं हो रहा तो तब जो है वह जीजे मुहम्मद साही वह प्रकाशित्वी और उसके बाद जो कैलेंडर कि कई भी दोनों मिल करके उसको यह श्टित्या यह जो यंत्र बनाया जया थे वह इसलिए बनाया जाता है तो आज हमें इसको एक पर्व के रूप में एक आयोजन के रूप में इसको विक्षित करें और इस तरिके से धाराब है जो जिसने सारी दुनिया को रोशन की आपने ज्ञान से वुस्विद्वान को हम भूल गए यह हमारे लिए बड़े दुख की बात है कि अने शक्रों के साथ मांग करते हैं महारत सलकार से भी राजिसलकार से भी और इस्ठानी पुशासन से उनके इसमार की चिन है कम से उनको संदफ्चित किया जाए तकि आने वाली चुप्री है वोग जान से किसने बनावाया था इनका क्या महत्तों है बजाय उसके कि वह